गंगा जी के घाट पे पहुंचाता है और देखता है कि कितनी बड़ी नदी और अपनी पत्नी बिन्ना से कहता है कि बिन्ना ये इतनी बड़ी नदी है कहां से आई है उसकी पत्नी बिन्ना अपने पत्ती शाही लककडारे को बताती है कि यह नदी इस परकार से और इसकी कैसे उत्पत्ती हुई क्या बताये बना ब्रह्यरूप बगवाने चर्ण से गुवान निकली गंगे मास्टे स्यार्या वर नाडे दोने वे जल पीडे से उल्वा दात्तार पिया वर नाडे दोने वे जल पीडे से वर नाडे दोने चर्ण मास्टे बना वर नाडे दोने चर्ण मास्टे से पाकनादू physical hormas गुवान दोने पीडे से वोय सूर्यवनसियों में काजाता गे कि शक्त्रियों में सबसे पर्थम सूर्य वंसिव होए है उनी में एक राजा सगड होए जिनके साथ जार कुत्र थे बहुत बड़ी सेना और साथ जार कुत्र उन्होंने एक असो मेग्य किया और शामकर्म नाम का एक घोड़ा छोड़ जया और दाम्डे के अक्सरों से जिख दिया कि वाई किया की हिम्मत है तो रोक लियो राजा इंदर सरग के राजा उन्होंने देख्या दियो तो वाई गणाए वोस बार जिया उन्होंने वो घोड़ा चुपके से कपिल मुनी के आश्रम में बान दिया और जब वो शेना और उस राजा के लड़के वहां से निकड़ दे हैं और देखते हैं कि मुनी की इतनी हिम्मत हमारा गोड़ा बान दिया और उस राजा के लड़कों ने मुनी की कमर पे लात मार दी क्या अनर्थ हो जाता है या बताया यारा थुरिया वंची यारा थुरिया वंची राजा सगड़ होए या जिनिक्ये बेट के साथ हो गया असो में गी अग तर्या राजा ने या जिसमें चुड़ क्या सब सारे शाम करण देके गोडा छोट्या तंबे के दी अक्षर तारे गोडा पकड्या इंदर ने जा वांध्या के परम पे लारे खोड़ा बंजा ते गश्या ने जिसमार अरी शीक लात मार नाए दोए चलबीडे से उद्धो जाने आप्टिया वह वह वादो तो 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 ए निकली गंदी आप्टिया तेर नाए दोए चलबीडे उद्धो जाने आप्टिया कर दोए बाए चलबाए बुच कर दोए जाने आप्टिया उद्धो जाने निकली आप्टिया कि अजवा टूण वाय। यह बाई बनचीत दुजाणा सो रुपे पाल्टी कोई नाम देते हैं भाई का धन्यवाद और बड़े बाई साव नम्मरदार साथ जैसिंगी जी 100 रुपे पाल्टी कोई नाम देते हैं धन्यवाद बाई लीलू ठाकरान और बाई स्वामी जी नाम नहीं पता बाई सो सो रुपे नाम देखते हैं और बाईयों नों भी दिया है बाईयों का धन्यवाद यह हमारे जीवा पंडजी के लड़के और भतीजे निकेद और जै दोनों बच्चे छोटे हैं पचास पचास रुपे पार्टी को इनाम देखते हैं बच्चों का धन्यवाद क्या बताया जब रिशी की आख खुली क्रोध में और देखते हैं किसमे लात मारती जिधर भी देखते हैं उधरी सब खाक हो जाता है सब कुछ खाक तीन दिन बाद और राजा सगड का पोता अन्सुमान मूँ में तिन का दबाके और अपने पुल्पे को टोन आता है और उनको चड़ हुए देख के रोने लगता है कि हे भगवान कित्री लाशे पड़ी हैं इनकी आत्मा की शान्ती कैसे होगी और तभी एक गरुड उस युग में त्रेक्ता में गरुड था वो उसको आगे बताता अन्सुमान को कि भाई भगवान के भचनकर और गंगे माई इसकी मुक्ति का सकती है उसी दिन से वो सगड का पोता अन्सुमान भगवान में लो लगा लेता है क्या वताया या यह वाई सत्ते है अन्सुमान के बाट सुना होते है जाना फ्यार रिशिकी जाना फ्यार रिशिकी पितियां के भुली जब यह सब का डेर बणाया अन्सुमान से गड का पोता कुण पाटो अन्सुमान भगवान में लो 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 यह चाचाता हूँ जड देखता है यह दिन मुक्ति को चाया अन्सुमान भगवान में लो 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 अन्सुमान भगवान में लो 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 अन्सुमान भगवान में लो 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 अ जया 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 और इस तरह से चार पीठी निकल जाती है पाँचवी पीठी में भाली रखने जनम लिया और उसने लो लगाई बगवान में बगवान विश्णू माता गंगे को कहते कि गंगे आप जाओ और धर्ती पे उतार लेओ गंगे माई के कुछ तो दमन था और कुछ बात ठीक भी थी गंगे माई बोली विश्णू से कि मेरे वेग ने कोण ओड़ सकता है मैं धर्ती पे तो चली जाओंगी और फिर मैं अभी सब्त भी हो जाओंगी फिर भगवान शेंकर ने कहा अपना लोटा लगके कि आने दो मैं देखता हूं और भगवान शेंकर ने अपने कमंडल में गंगा को ले लिया पता नहीं कितने दिनों तक ट्रायमान त्रायमान करी जह ओ गंगा शीष में का गुमा का निकाड़ी और गंगे से कहा कि तु कभी भी अभिशप नहीं होगी तु निर्मल गंगे रहेगी तेरा पाणी तुरा जल के खरार नहीं होगा ये भाई बेदु अमारे अंकल भी सोरुपे पार्टि कोई नाम देते हैं धन्यवाद ये बड़े भाई रज्यू पचारुपे पार्टि कोई देते हैं धन्यवाद आई चार पिढ़ी तका एरा चार पिढ़ी तके करीता पश्या ये फिर पिढ़ी पंचा में आए ये वागी रखने ये जनम लिया जिसने भगती में लोग आई अम्रत लोग मैं रुचैये कपे ये न्यू विश्णू न फरम आई अम्रत लोग मैं खोड़ोटले ये न्यू बोली जनके लाई ये रखने शीस जुपा तुंबे मोट रासी जुपा तुंबे मोट लिया वोट लोग जी खाना दिया नाडे दोडे तलमीने से भुपा आई अम्रत लोग मैं खोड़ोटले ये नके वाद लोग लोग जीका नादिया अम्रत लोग जीका ये बाई परजाबत भगजी जी सो रुपे पार्टी कोई नाम देते हैं भगजी का देवाद और यह सो रुपे अमारे इंकल आवासिम जी पार्टी कोई नाम देते हैं कलगा देवाद तो भाई कि बोल्या दनपत छे कि बाई गंगे रातो आगई आप उहां कैसे नाणे जाते थे इतनी तूर क्योंकि उस टैम तो सवारिया बहुती कम थी और नाही कोई विक्कल थे उन्नीस सो ग्यारा में गिल्ली से गंगागड का स्टेशन बनया था रेल लाइन चली थी उस दनपत का गुरू था जिसने रागणी बनाई है जम्मू अमीर जम्मू अमीर जम्मू अमीर यह वाई 100 रुपे मनजीत पहलवान जी और 100 रुपे जोगिंदर जी अमारे दोस्त है दोनों कोर्टे इनाम देखते दन्यवाद जम्मू अमीर सांग किया करता बेरी आली मात्ता पैर पहले टोस्त को अंदर नहीं जाने दिया करते मुसल्मान था बाद में उसको इजाजत मिलगी और वो कैसे कित तरह से मरता की धोग जाके और गंगा के घाट तक पहुँचते है कैसे बताया कि अगर निलाने ये तै चलके हम ये बैठे मुटर लारी है मेर अतक से दो कोश पर है ये गंगा पह सुमारी में आई नको लबावनात आए जो रहती मदद हमारी में आई शेत्वी नवले तक लोग अगरे सवारी है जाहां सवार के घाट तर जुदू तक पहुदू तक पहुदू तक पहुदू ये रहती योदंपतशनिते तेरे आदुया जाने तोने चल पीने ते दुदू तक पहुदू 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 झाल झाल